हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे। आज की इस वीडियो में मैं आज आपसे डिस्कस करने वाली हूँ कोलबर्ग का Moral Development Theory। मतलब कि कोलबर्ग ने जो Moral Development Theory दी थी, जितने भी स्टेजेस दिए थे, जितने भी लेवल्स दिए थे, तो आज हम उसको डिस्कस करने वाले हैं इस सेशन में। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि मैंने कोलबर्ग की थियरी पीडीएफ फॉर्म में बनाई हुई है। अगर आपको पीडीएफ फॉर्म में वीडियो को और ज़्यादा डिटेल में पढ़ना है तो आप मेरी वो वाली वीडियो ज़रूर देखिएगा, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो जाके चेकआउट ज़रूर करिएगा। और जो ये वीडियो होने वाली है, ये वीडियो बेसिकली एक रिवीजन की वीडियो होगी। मतलब है, मतलब ये है कि हम यहाँ पर पूरी थियरी को डिटेल में डिस्कस करेंगे। मैं आपसे बहुत ही ज़्यादा डिटेल में एक एक चीज़ को डिस्कस करने वाली हूँ, जितनी भी चीज़ें यहाँ लिखी हुई है उनको डिस्कस करेंगे, एक आपका रिविजन हो जाएगा। ठीक है गाइज, तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को और बहुत ध्यान से सुनना है। आपको दो काम करना है, एक काम करना है कि आपको कॉपी पेन लेके बैठना है और जो जो चीज़ें मैं बताती जाऊँ वो आपको नोट करते जाना है और आपको एक ही सिटिंग में बैठना है, यानी कि उठना नहीं है बीच में। और तीसरी चीज़ कि आपको जो है ध्यान से सुनना है। तो ये तीन काम आपको करने हैं। चलिए स्टार्ट करते वीडियो को, तो ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले कोलबर्ग का अगर मैं बोलूँ कि कोलबर्ग ने दिया क्या है, है ना, तो उनके थियरी का नाम पता होना चाहिए। क्या दिया है भाई, Moral Development Theory दी है और नैतिक विकास सिद्धांत दिया कोलबर्ग ने। और अपनी थियरी में इन्होंने तीन लेवल, कितने लेवल दिए कोलबर्ग ने, तीन लेवल, और हर लेवल में दो दो अवस्थाएं दी थी। क्या दिया था भाई, तीन लेवल दिया था, प्री कन्वेंशनल, फिर कन्वेंशनल, फिर पोस्ट कन्वेंशनल, और हर, हर एक लेवल में इन्होंने दो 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 स्टेजेस अपनी दी थी। ठीक है, पहली चीज़ आपको ये याद रखनी है। उसके बाद आता है कि इन्होंने कहा, इन्होंने क्या किया था ना, पियाजे का जो Moral Development Theory थी, पियाजे ने भी क्योंकि Moral Development पे काम किया है, तो इन्होंने पियाजे की थ्योरी को आगे बढ़ाया था, आगे ये ले गए थे और उसको रिवाइज किया था और इन्होंने अपनी थियरी दी थी। इस थियरी की बात अगर मैं इसकी कुछ खासियत बताऊँ तो क्या है कि इन्होंने कहा कि जो भी यहाँ पे हमारे स्टेजेस होते हैं ना, एज you can see, ये जितने भी स्टेजेस हैं, स्टेज वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, जितनी भी अवस्थाएं होती हैं, इन अवस्थाओं का जो क्रम होता है वो निश्चित होता है। यानी कि हमारा जो Moral Development है ना, वो एक ऑर्डर से हो रहा है, वो एक क्रम से हो रहा है। ऐसा नहीं है कि आप एक, एक अवस्था को स्किप करके दूसरी अवस्था पे पहुंच जाओगे। यानी कि ऑर्डर जो होता है, अवस्थाएं जो होती हैं, वो एक निश्चित क्रम से चलती रहती हैं कोलबर्ग की थियरी में। उसके बाद इन्होंने कुछ की कंसेप्ट दिए थे इनकी थियरी में। की कंसेप्ट की बात होती है जहां से पेपर में बहुत क्वेश्चंस आते हैं और बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन भी उसमें रहती है। तो आइए बात करते हैं कुछ की कंसेप्ट की। पहली बात, Moral Development Theory थी तो आपको मोरालिटी पता होना चाहिए। मोरालिटी क्या होती है भाई, हम जब राइट, सही और गलत का चुनाव करते हैं कि भाई क्या सही है क्या गलत है, वो हमारी मोरालिटी हो गई, सही गलत का निर्णय लेना या सही गलत का चुनाव करना एक नैतिक विकास होता है, ठीक है। उसके बाद इन्होंने बात की मॉरल रीजनिंग की, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Moral reasoning and moral dilemma, इन दो चीज़ों की बात हम लोग अच्छे से यहाँ पे करने वाले हैं। मॉरल रीजनिंग क्या होती है, जिसको हिंदी में हम नैतिक तर्कणा कहेंगे, ये होता है कि cognitive process in thinking. Okay, moral reasoning refers to cognitive process in thinking about moral dilemma. क्या समझ आया आपको? वर्ड्स को ध्यान से समझिएगा क्या कह रही हूँ। कॉग्निटिव प्रोसेस इन थिंकिंग यानी हमारे सोचने में जो हमारा सोचने विचारने का एक तरीका होता है, कब? जब हम डिलेमा के बारे में सोचते हैं, ठीक है। अब थोड़ा सा एक एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग, तब आपको समझ में आएगा। यहाँ पे एक वर्ड आया है नैतिक द्वंद्व, जिसे हम नैतिक दुविधा कहते हैं, मॉरल डिलेमा कहते हैं। यहाँ पे कोलबर्ग ने अपनी थियरी में मॉरल डिलेमा की बात की है। उन्होंने एक हेंज की कहानी सुनाई थी और बच्चों के सामने कुछ डिलेमाज रखे थे। अब ये डिलेमा क्या होता है वो देख लेते हैं। नैतिक दुविधा, जैसे कि आप एक पिक्चर देख रहे हो, मैंने बनाने की कोशिश की है ताकि आपको समझ में आ जाए। यहाँ पे देखो क्या है, तीन रास्ते जा रहे हैं, एक राइट है, एक लेफ्ट है और एक सीधा है। अब आपको समझ नहीं आएगा कि आप कौन से रास्ते पे जाओगे, यही हमारी नैतिक दुविधा होती है, ठीक है। मतलब कि दो रास्ते हैं, इधर जाऊं कि इधर जाऊं, दोनों रास्ते सेम है, कहाँ जाएं। मॉरल डिलेमा हमारे सामने एक द्वंद्व की स्थिति जब आ जाती है, जब हम हम डिसाइड नहीं कर पाते हैं कि क्या हमें वहाँ पे सही लग रहा है, हम किस तरफ जाएंगे, या हमारे सामने बहुत सारी ऐसी सिचुएशंस होती हैं, ठीक है। जैसे कि एक एग्जाम्पल बहुत फेमस अगर मैं बोलूँ कि मान लो आप जो हैं किसी की वीडियो देख रहे हैं, दो दो टीचर एक साथ लाइव ले रहे हैं। मान लीजिए यूट्यूब पे आप किसी की क्लासेस देखते हो, दो टीचर्स एक ही बार में लाइव सेशन ले रहे हैं। अब आपके दोनों ही फेवरेट हैं और आप चाहते हो कि आप किसकी क्लास मिस करें और किसकी क्लास उस टाइम पे देखें, वो आपके सामने एक डिलेमा आ जाएगा, आपको समझ नहीं आएगा कि क्या डिसीजन लिया जाए। तो जो हमारा नैतिक दुविधा होती है वो यही होती है कि हम फंसे हुए, हम स्टक होते हैं कि हम क्या वहाँ पे चुने, क्या हम इस तरफ जाएंगे, क्या हम इस तरफ जाएंगे या हम सीधा जाएंगे। हमारे सामने दुविधा आ गई। अब ध्यान से सुनना, इस दुविधा में, इस दुविधा में जब हम कॉग्निटिव प्रोसेस करते हैं, मतलब कि इस दुविधा में जब हम कोई थिंकिंग कर रहे हैं, हम जब विचार कर रहे हैं, हम जब एक डिसीजन ले लेते हैं ना, अब आपको तो निर्णय लेने पड़ लेना पड़ेगा ना कि आपको कहाँ जाना है, एक निर्णय तो लेना ही पड़ेगा। मान लो तीन दोस्त हैं, तीनों पानी में डूब रहे हैं, मान लो आपके तीन दोस्त पानी में डूब रहे हैं, आपको समझ नहीं आ रहा किसको बचाऊं, लेकिन एक को तो बचाना पड़ेगा ना, आपके सामने ऑप्शन है कि आप एक ही को बचा सकते हो। तो वहाँ पे इस जगह पे जहाँ पे हम अपना कॉग्निटिव प्रोसेस करते हैं, हम जहाँ पे सोचते हैं, रीजनिंग करते हैं, डिसीजन लेते हैं, उसे हम मॉरल रीजनिंग कहते हैं। मतलब अब साफ सीधी भाषा में अगर मैं समझाऊं तो हमारे सामने जो भी दुविधा होती है, जो भी नैतिक दुविधाएं होती हैं हमारी लाइफ में या हमारे आसपास, उस दुविधा में जो हम थिंकिंग करते हैं, जो हम सोचते हैं, जो हम जज करते हैं, जो हम निर्णय लेते हैं, वही हमारी मॉरल रीजनिंग होती है, वही हमारी नैतिक तर्कणा होती है। ओके, अब इसके बाद अभी हम लोग चलेंगे कुछ स्टेजेस पे, ठीक है। I hope आपको ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अब चलते हैं स्टेजेस की तरफ। सबसे पहले आता है लेवल। अब इन्होंने क्या किया कि जो हमने अभी रीजनिंग पढ़ा है ना, यही रीजनिंग हम अलग-अलग अवस्थाओं में लेते हैं, यही रीजनिंग हम करते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे स्टेजेस को, जो कि मेन पार्ट है इस थ्योरी का, ठीक है। सो गाइज यहाँ पे मैं हेंज की कहानी नहीं सुना रही हूँ, हेंज डिलेमा वाली कहानी नहीं सुना रही हूँ। जो हेंज होता है, यहाँ पे हम सीधा स्टेजेस की बात करेंगे। मैंने आपसे कहा है कि अगर आपको डिटेल में पढ़नी है थ्योरी पूरी तो आप लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वीडियो जाके देख लेना, ठीक है। यहाँ पे हम सिर्फ स्टेजेस को फोकस करेंगे। अब देखो, पहला आता है प्री कन्वेंशनल मोरालिटी। लेवल वन आता है प्री कन्वेंशनल मोरालिटी, जिसे हम कहेंगे पूर्व परंपरागत अवस्था, ठीक है। चार से दस वर्ष की होती है। इसमें क्या होता है, देखो इसमें आती हैं हमारी दो अवस्थाएं, ठीक है। पहले तो मैं इस लेवल के बारे में बता दूं क्या होता है। जो हमारा प्री कन्वेंशनल मोरालिटी अवस्था होती है, इस अवस्था में क्या होता है कि जो भी आप मॉरल रीजनिंग करते हो, जो भी आप डिसीजंस लेते हो, वो आप या तो पनिशमेंट से बचने के लिए लेते हो या आप अपने पुरस्कार के लिए लेते हो, ठीक है। दिमाग में दो चीज़ आपको रखनी है। एक चीज़ कि आप दंड से बचने के लिए, पनिशमेंट को अवॉइड करने के लिए कोई निर्णय ले रहे हो, या हम किसी पुरस्कार अपने फ़ायदे के लिए कोई निर्णय ले रहे हैं। यहाँ पे जजमेंट दो ही तरीके का हम करते हैं। यहाँ पे हम सोसाइटी, लॉ, रूल, इन सब के बारे में नहीं सोचते हैं, ठीक है। यहाँ पे बेसिकली मोरालिटी के बारे में बच्चा नहीं सोचता है अभी। तो यहाँ पे क्या होता है, सबसे पहला स्टेज देख लेते हैं। सबसे पहली अवस्था आती है सजा से बचने हेतु आज्ञा पालन अवस्था, यानी कि पनिशमेंट ओबीडियंस ओरिएंटेशन, ठीक है। यहाँ पे है कि भाई आप क्या करते हैं, doing what is right because of fear of punishment, यानी कि आप वही चीज़ करते हैं जिस चीज़ से आपको पनिशमेंट ना मिले। जैसे कि मैं चोरी नहीं करूँगा, मैं घर में पापा की जेब से पैसे नहीं निकालूंगा क्योंकि इससे मुझे पनिशमेंट मिलेगी। वहाँ पे बच्चा कहता है कि मैं पेपर में चीटिंग नहीं करूँगा क्योंकि टीचर मुझे मारेगा, मैं चीटिंग नहीं करूँगी क्योंकि मुझे मम्मी मारेंगी, मैं सामान नहीं उठाऊंगा क्योंकि मम्मा मुझे मारेंगी। मतलब समझ आ रहा है क्या कहने का है कि यहाँ पे बच्चा जो भी करता है, जो भी वो डिसीजंस ले रहा है, मॉरल रीजनिंग ले रहा है ना, वो सिर्फ इसी बेसिस पे लेता है कि मुझे आज्ञा आज्ञा का पालन करना है और मुझे पनिशमेंट को अवॉइड करना है। ओके, यहाँ पर जो भी बच्चे की मोरालिटी होती है वो बाहरी सत्ता पर आधारित होती है।
एक बात आप दिमाग में रखिएगा गाइस, बाहरी सत्ता का मतलब है कि जितने भी आ, उसके आसपास के लोग हैं ना, वो डिसाइड करते हैं, मतलब पेरेंट्स, माता पिता, सबका इन्फ्लुएंस बच्चे का यहाँ पे पड़ता है। अपने डिसीजंस यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग वो नहीं ले रहा है, समझ आ रही है? तो बाहरी सत्ता पे आधारित यहाँ पे उसकी मोरालिटी होती है, ठीक है। उसके बाद सेकेंड चीज़ आता है, सेकेंड अवस्था पे चलते हैं। पहली अवस्था हमारी डन। सेकेंड अवस्था होती है साधनात्मक सापेक्षतावादी, यानी कि इंस्ट्रूमेंटल पर्पस ओरिएंटेशन। ये क्या होती है? यहाँ पे होता है कि अदला बदली का भाव, इंस्ट्रूमेंटल पर्पस ओरिएंटेशन, यानी कि अदला बदली की भावना बच्चे में पाई जाती है, बच्चे में कोऑपरेशन की भावना आ जाती है। यहाँ पे बच्चे क्या करते हैं, यहाँ पे शेयरिंग करते हैं, बच्चे आपस में लंच शेयर करते हैं कि तुम मेरे घर का खाना खा लो, मैं तुम्हारे घर का खाना खा लूँगी, है ना। या बच्चे कहते हैं कि भाई तुम मेरा ये एक पेज काम कर दो और मैं तुम्हारा ये अगला पेज काम कर दूंगी। और यहाँ पे क्या होता है, टिट फॉर टैट वाली सिचुएशन होती है कि तुम मेरा ये काम कर दो, मैं तुम्हारा ये काम कर दूंगी। तो यहाँ बच्चा क्या करता है कि doing what is right for personal gain और फॉर रिवॉर्ड। जो भी वहाँ, जो भी बच्चा यहाँ पे सही निर्णय लेता है ना, जो भी मॉरल रीजनिंग यहाँ पे बच्चा करता है, वो इस वजह से करता है कि मुझे क्या मिलेगा, ठीक है बात, मुझे क्या मिलेगा। जैसे कि एक एग्जाम्पल देती हूँ, स्कूल में अगर बच्चे बात कर रहे हैं, आपस में बैठ के बच्चे बात कर रहे हैं, तो एक लड़की खड़ी होकर कहती है कि मैम ये जो है बात कर रही है, है ना, वो क्यों बोल रही है, वो क्यों शिकायत कर रही है दूसरे बच्चों की, ताकि उसे क्या मिले, रिवॉर्ड मिल जाए, उसको शाबाशी मिल जाए, पर्सनल कुछ मिल जाए। तो यहाँ पे हमारा क्या होता है, जो भी हम डिसीजन लेते हैं वो हम अपने अपने आप को प्रायोरिटी पर रख करके लेते हैं। यहाँ पे व्यक्ति केंद्रित होते हैं हम, मतलब बच्चा क्या होता है, स्वकेंद्रित होता है, अपने आप को केंद्र में रख करके सोचता है, ठीक है। तो ये ये हो गया हमारा साधनात्मक सापेक्षतावादी, जहाँ पे टिट फॉर टैट की सिचुएशन होती है, अपने अपने रिवॉर्ड के लिए हम यहाँ पे काम करते हैं। तो गाइज मैंने क्या बताया था आपको, लेवल वन में हमारा क्या होता है, या तो हम पनिशमेंट से बचने के लिए कोई कोई मॉरल रीजनिंग कर रहे हैं, या हम अपने रिवॉर्ड के लिए, अपने पर्सनल गेन के लिए कर रहे हैं, ठीक है गाइज। अब चलते हैं लेवल टू, यहाँ से स्टार्ट होता है लेवल नंबर टू, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। लेवल टू जो है वो हमारा दस से तेरह वर्ष होता है, जिसे हम कन्वेंशनल रीजनिंग कहते हैं, पारंपरिक नैतिकता स्तर। क्या कहते हैं भाई, पारंपरिक नैतिकता स्तर कहते हैं। यहाँ पर हमारा स्टेज नंबर थ्री और स्टेज नंबर फोर आता है। अब एक एक स्टेज को ध्यान से सुनिएगा। स्टेज नंबर थ्री आता है good boy good girl orientation, जिसे हम कहेंगे अच्छा लड़का या अच्छा लड़की बनने की अवस्था या बनने का भाव यहाँ पर होता है, ठीक है। गुड बॉय गुड गर्ल वाली स्टेज होती है स्टेज नंबर थ्री।
अब यहाँ क्या होता है, यहाँ पे बच्चा क्या करता है कि दूसरों के सामने अच्छा बनने और स्वीकृति को पाने के लिए ही डिसीजंस लेता है। क्या करता है यहाँ पे कि doing what is right according to, according to others needs and expectations. मतलब कि दूसरे लोग मेरे बारे में क्या सोचते हैं, दूसरे लोग मुझे कैसा मानते हैं, इसके अकॉर्डिंग वो डिसीजंस लेता है। ठीक है, अच्छा बनने के लिए लेता है। जैसे कि एक बच्चा कहता है कि मैं पेपर में चीटिंग नहीं करूँगा क्योंकि लोग मुझे कहेंगे कि मैं गंदा हूँ, तो मैं पेपर में पढ़ के जाऊँगी क्योंकि मुझे सब कहेंगे कि ये बहुत अच्छी लड़की है, ये पढ़ाई करती है, है ना। तो यहाँ पे क्या होता है कि बच्चा अच्छा बनना चाहता है, यहाँ पे डिसीजंस वो गलत भी ले सकता है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि इस अवस्था में एक बच्चा कहता है कि एक बच्चा कहता है कि भाई मैं अपने पेपर, मेरा मैथ का पेपर है, मैं अपने पेपर में कुछ फर्रे वर्रे ले जाऊंगा, मैं चीटिंग कर लूँगा, कुछ ऐसा कर लूँगा ताकि मेरे मम्मी पापा मुझ पर प्राउड फील करेंगे, मैं फर्स्ट आऊँगा। मतलब डिसीजंस तो गलत ले रहा है ना, चीटिंग कर रहा है, बट उसको लगता है कि अगर मैं ऐसा करूँगा तो मम्मी पापा, मैं फर्स्ट आ जाऊँगा और उसके बाद मम्मी पापा मुझसे खुश हो जाएंगे। तो यहाँ जितनी भी डिसीजंस होती हैं वो बच्चा स्वीकृति पाने के लिए, अपने आप को अप्रूवल करने के लिए, दूसरों के सामने अच्छा बनने के लिए बच्चा करता है। लेवल नंबर टू का पहल ये क्या है, स्टेज नंबर थ्री है। ठीक है, उसके बाद फोर फोर आता है हमारा सोशल ऑर्डर मेंटेनिंग, यानी कि law and order stage. Law and order stage को हम कहते हैं सामाजिक व्यवस्था को बनाए रखना, लॉ एंड ऑर्डर स्टेज। यहाँ पे क्या होता है गाइस, कन्वेंशनल लेवल का स्टेज नंबर फोर है, आपको याद रखना है। यहाँ पर हम क्या करते हैं कि नियमों को हम मानने लग जाते हैं। समझ आ रही है बात कि doing what is right because it is your duty and to help the society. मतलब कि नियमों को मानना और पालन करना हमारा कर्तव्य यहाँ बन जाता है। मतलब कि स्कूल में यूनिफॉर्म में जाना है, डिसिप्लिन में रहना है, बात नहीं करनी है, नियमों को मानना है हमें। लॉ एंड ऑर्डर क्या कहता है कि भाई अगर आप ट्रैफिक लाइट, ट्रैफिक लाइट का पालन कर रहे हैं, सिग्नल पे रुक रहे हैं, है ना, तो वो क्या है, आप लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करके चल रहे हैं। ठीक है गाइज, तो ये याद रखना है, दस से तेरह वर्ष की उम्र होती है। ठीक है, लेवल टू जो होता है ना, बेसिकली अगर मैं लेवल टू को पूरा का पूरा सम अप करूं, मतलब ओवरऑल बताऊं, तो इस अवस्था में क्या होता है यहाँ पे बच्चा पनिशमेंट के लिए कर रहा था, डर, दंड से बचने के लिए, यहाँ पे बच्चा अपने रिवॉर्ड के लिए डिसीजंस ले रहा था। लेकिन लेवल टू में बच्चा क्या करता है, बच्चा थोड़ा आगे बढ़ता है, मतलब अपने आप से निकल करके आगे गया। लेवल, अब हमने गुड बॉय गुड गर्ल में क्या पढ़ा कि दूसरों के सामने अच्छा बनना चाहता है, यानी इंटरपर्सनल रिलेशनशिप्स को अच्छे बनाना चाहता है। यहाँ पे बच्चा सोसाइटी की तरफ धीरे-धीरे जाने लग जाता है और यहाँ पे क्या करता है, वो ब्रॉडर सोसाइटी की तरफ जाता है, मतलब यहाँ पे नियमों को मानने लगता है कि जितने भी सोसाइटी ने नियम कानून बनाए हैं हमें उनका पालन करना चाहिए। जो रूल्स होते हैं यहाँ पर चौथी अव-, चौथी अवस्था में वो फिक्स होते हैं, हम उन्हें नहीं तोड़ सकते। यहाँ बच्चा ये मानना, मानने लगता है कि नियमों को नहीं तोड़ा जा सकता, हमें उसका पालन करना है। और यहाँ पे हम जो भी राइट डिसीजंस जो भी ले-, लेते हैं वो इस बेसिस पे लेते हैं कि भाई ये हमारी ड्यूटी है, हमें करना है। ठीक है गाइस, तो ये था हमारा स्टेज नंबर फोर। अभी तक हमने पहला लेवल कर लिया प्री कन्वेंशनल, दूसरा लेवल कर लिया कन्वेंशनल, जिसमें हमारे दो स्टेजेस आ गए, good boy good girl and law and order. And third जो हमारा लेवल आएगा, जहाँ पे बहुत लोगों को कन्फ्यूजन्स होती है, थर्ड लेवल है सबसे हाईएस्ट लेवल होता है, जिसे हम कहते हैं पोस्ट कन्वेंशनल मोरालिटी, जिसे हम हिंदी में कहेंगे उत्तर पारंपरिक अवस्था। ठीक है गाइस, ओके, उत्तर पारंपरिक अवस्था होती है। यहाँ पे क्या होता है, पांचवी अवस्था आ जाती है। यहाँ पे कौन सा स्टेज आता है भाई, पांचवी अवस्था आती है, सामाजिक अनुबंध अवस्था। ठीक है, हिंदी में क्या कहेंगे, सामाजिक अनुबंध अवस्था, सोशल कॉन्ट्रैक्ट ओरिएंटेशन। इस अवस्था में क्या होता है गाइस, इस अवस्था का अगर मैं बताऊं तो यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे जो चाइल्ड है, child recognise that rules are social agreements that के, that can be changed. Okay, यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ बच्चा ये समझने लग जाता है कि जो रूल्स हैं वो सोसाइटी ने बनाए हैं, हमें उन्हें पालन करना है। एक, एक यहाँ पे ना सोशल एग्रीमेंट को बच्चा देखने लगता है। अब आपको समझ नहीं आएगा ये सोशल कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है, एग्रीमेंट क्या होता है। देखो ये होता है, सिंपल सी बात है कि चौथी वाली अवस्था में हम क्या कर रहे थे, लॉ एंड ऑर्डर को मान रहे थे, कानूनों का पालन कर रहे थे। पांचवी अवस्था में भी हम कानूनों का पालन करते हैं, लेकिन अगर हमें लगता है कि हम, अ, हमें लगता है कि कुछ नियम, कुछ नियम सोसाइटी के अनुसार अच्छे नहीं हैं, कुछ नियम कुछ सोसाइटी के लोगों के अकॉर्डिंग नहीं है, तो हम उसे बदल भी सकते हैं। समझ आई बात कि रूल्स हैं जो एब्सोल्यूट है, बट अगर रूल लोगों के, अ, पक्ष में नहीं है, या अगर रूल कुछ ऐसे नियम हैं जो लोगों को, अ, उनका कुछ फ़ायदा नहीं हो रहा है उन नियमों से, तो हम उस नियम को बदल भी सकते हैं। ये अवस्था होती है हमारी पांचवी अवस्था, सोशल कॉन्ट्रैक्ट ओरिएंटेशन। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर हम हम ये देखें कि बहुत सारे रूल हैं जो बदले गए हैं पहले, है ना, बहुत सारे रूल्स हैं जो हमें लगता है कि भाई ये सही नहीं है तो हमें इसको नहीं करना चाहिए, जो सर्वसम्मति से जिन नियमों को हम बदल देते हैं, ठीक है। सर्वसम्मति सम्मति का मतलब है जैसे कि पहले बाल विवाह होता था, छोटे बच्चों का विवाह करा दिया जाता था छोटी छोटी उम्र में, है ना। तो हमें क्या लगा, पहले जो रूल्स हमारे बने हुए थे हमने उनमें क्या किया, बदलाव किया, क्योंकि हमें लगा कि ये नियम सोसाइटी को कुछ भी वेलफेयर नहीं दे रहे हैं, इन नियमों को जो है हटाना चाहिए। तो ये वो अवस्था होती है जहां हम सोचने लगते हैं कि अगर मुझे लगता है कि ये नियम आ, किसी के खिलाफ है या सोसाइटी को इससे कुछ भला नहीं हो रहा है, तो हम उन नियमों को चेंज कर सकते हैं। यही अवस्था होती है हमारी सामाजिक अनुबंध अवस्था, जहां हम सोसाइटी के जो मानक हैं, जो लोगों के जो एक आ, क्या कहते हैं जिसको नीड्स है, उनको हम एक मेंटेन करके चलते हैं, है ना। हम उन नियमों को हटा देंगे जिनसे लोगों का भला नहीं हो रहा है। सोशल कॉन्ट्रैक्ट ओरिएंटेशन चल रहा है यहाँ पे, ठीक है बात। तो ये थी हमारी पांचवी अवस्था। अब आती है लास्ट स्टेज हमारी यूनिवर्सल एथिकल प्रिंसिपल्स। सबसे हाईएस्ट स्टेज होती है। कोलबर्ग ने जो बोला कि बहुत ही कम लोग यहाँ तक जा पाते हैं, वे वेरी वेरी एक इंपॉर्टेंट कहूँगी इसको मैं, जो एक इंसान की ज़िंदगी में भी इम्पॉर्टेंट होता है। और कोलबर्ग ने ये कहा कि बहुत कम लोग होते हैं जो यहाँ तक पहुँचते हैं, ये सबसे हाईएस्ट लेवल होता है। और यहाँ क्या होता है कि वी टॉक अबाउट जस्टिस, जो इक्वालिटी है या समानता है, न्याय है, हम इस चीज़ के बारे में इस अवस्था में बात करते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है कि हम जो है न्याय, समानता और यहाँ हम अपने आंतरिक मानकों के अनुसार कार्य करते हैं। सो गाइज ये वाली बात आप ध्यान से सुनिएगा इस अवस्था में मैं जो कहने जा रही हूँ कि यहाँ क्या होता है ना, हम कहाँ पहुँच गए हैं, लास्ट अवस्था हो गई सार्वभौमिक नैतिक सिद्धांत। यहाँ पे हमारा सेल्फ आता है, क्या आता है हमारा सेल्फ, इंटरनल वैल्यूज हमारी आ जाती हैं। जैसे अगर मैं स्टेज वन पे आ जाऊँ, स्टेज वन पे सीधे आइए, यहाँ पे क्या था कि बाहरी सत्ता पर आधारित था। स्टेज वन में जो भी बच्चे का डिसीजन था वो बाहरी एक्सटर्नल फोर्सेस से क्या हो रहा था, इफेक्ट हो रहा था। लेकिन जब हम यहाँ आते हैं ना, तो हम यहाँ से डिसीजंस लेते हैं, हम अपने आंतरिक मानकों से डिसीजंस लेते हैं। सोसाइटी में रूल चाहे कुछ भी हो, अगर हमें वो चीज़ ठीक नहीं लग रही तो हम उसके खिलाफ यहाँ पे बोल देते हैं। यही है हमारा यूनिवर्सल एथिकल प्रिंसिपल। आंतरिक जो हमारे मानक होते हैं ना, उसके अनुसार हम यहाँ पे चलते हैं। जैसे कि गांधी जी हो गए, है ना, जैसे कि नेल्सन मंडेला हो गए, जिन्होंने जो है गोरे काले के भेद के खिलाफ आवाज़ उठाई, गांधी जी हो गए जिन्होंने इतने न्याय और समानता की बात ये लोग करते हैं, है ना। मदर टेरेसा हो गई, भगत सिंह हो गए जिन्होंने नेशनल असेंबली पे बम फेंक दिया था। क्यों फेंका था? क्योंकि उनको लगा, उन्होंने अपने आंतरिक इंटरनल वैल्यू से सोचा था, ठीक है। यहाँ पे क्या करते हैं ना, हमारे जो भी डिसीजंस होते हैं अगर हमें लग रहा है कि वो ठीक नहीं है, हम उसके खिलाफ भी चले जाते हैं। बहुत कम लोग जा पाते हैं, बहुत महान महान जो लोग हैं वही फ्रीडम फाइटर्स हो गए, वही लोग यहाँ तक आ पाए हैं, ठीक है। तो यहाँ क्या होता है कि हम लोग किसकी बात करते हैं, न्याय, समानता, सबको जस्टिस मिले, है ना। यहाँ पे हम अपना अपना भी दाव पे लगा देते हैं और हम ये चाहते हैं कि हमारे सोसाइटी का बहुत भला हो जाए, ठीक है गाइस। तो यहाँ पे क्या है कि हम अपने स्टैंडर्ड्स को बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम लेवल पे चल मान करके सोचते हैं, ओके। सो ये थी गाइस कोलबर्ग की स्टेजेस। I hope आपको सभी स्टेजेस में क्लैरिटी हो गई होगी। अगर कोई कंफ्यूजन इसमें रह जाती है कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा, ठीक है, ज़रूर पूछिएगा आपको अगर कोई डाउट रह गया अभी भी किसी भी स्टेज में। अब चलते हैं इसके बारे में कुछ क्रिटिसिज्म देख लेते हैं फटाफट से। चार लाइन का क्रिटिसिज्म है, मेन मेन चीज़ें हैं। इनकी थियोरी की आलोचना बहुत हुई थी, क्रिटिसाइज किया गया था इनकी थियोरी को। और मेन कौन थी? कारोल गिलिगन थी। इनका नाम याद रखना, कैरोल गिलिगन जो है उन्होंने कोलबर्ग की थियोरी को क्रिटिसाइज किया, आलोचना की। इन्होंने पता है क्या कहा था? इन्होंने ये कहा कि पुरुष जो यहाँ पर कोलबर्ग ने जो अपनी थियोरी दी थी ना, जो उन्होंने हेंस की कहानी सुनाई थी, वो सिर्फ और सिर्फ पुरुषों पर आधारित था। मतलब कि 10 से 16 साल तक के बच्चे थे, बहुत टीनेजर्स जो बच्चे होते हैं उन्हीं का इन्होंने शोध किया। ना उसमें मैरिड लोग थे, ना उसमें कोई बूढ़े लोग थे, उन लोगों का कुछ कोलबर्ग ने इंटरव्यू लिया ही नहीं। सिर्फ 10 से 12 बालकों से 10 से जो 16 साल के बालक थे उनका इंटरव्यू लिया। तो कैरोल गिलिगन कहती हैं कि भाई जो भी इनके नमूने थे, जो भी इन्होंने सैम्पल्स लिए थे, वो सिर्फ पुरुषों पर आधारित था, महिलाओं की बात नहीं की। और ये कहते हैं कि लिंग भेद पे आधारित था इनका सिद्धांत। मतलब कि यहाँ पे कोलबर्ग ने अपनी थियरी में ना देखभाल की बात नहीं की, एक दूसरे के प्रति प्यार, सम्मान, इन सब की बात की ही नहीं। तो इन्होंने कहा कि भाई लिंग भेद है, यहाँ पर इनकी थियरी में लिंग भेद है, इनकी थियरी पुरुषों पर आधारित थी। और यहाँ पे देखभाल के दृष्टिकोण को कोलबर्ग ने शामिल नहीं किया। और ये कहती हैं कि यहाँ पर जो है कल्चर जो था, Kohlberg did not sample variety of cultures, यानी कि एक ही कल्चर को इन्होंने यहाँ पर जिस जगह इन्होंने इंटरव्यू लिया था वहाँ के उसी कल्चर के लोग थे, उन्हीं का यहाँ पे इंटरव्यू उन्होंने लिया था, ठीक है। तो वैरायटी ऑफ सैंपल्स इन्होंने कलेक्ट नहीं किए थे, वैरायटी ऑफ कल्चर्स को इन्होंने यहाँ पे ऐड नहीं किया, ठीक है, क्योंकि भाई हर कल्चर के लोग अलग-अलग होते हैं ना। आपको पता है कि अभी इंडिया में ही आप आ जाओ, इंडिया के लोगों की नैतिक सोच, नैतिक तर्कणा, मोरालिटी के जो एस्पेक्ट्स हैं वो अलग होंगे और दूसरी कंट्री के अलग होंगे। तो इसीलिए कहते हैं कि भाई इनकी थियरी को हम हर, हर एक पे अप्लाई कर नहीं कर सकते, क्योंकि इन्होंने सैम्पल्स ही सिर्फ एक ही कल्चर पर आधारित लिया था, सभी का लिया ही नहीं। सो गाइज ये थी कुछ क्रिटिसिज्म।
छोटे वीडियो में, छोटे से बोर्ड पे समझाने की कोशिश की है सारी चीज़ें। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। एंड नहीं हुआ है तो कोई बात नहीं, मेरी वो वाली वीडियो देख लेना जो पीडीएफ फॉर्म में है, और ज़्यादा डिटेल में अगर देखना है तो देख सकते हो। और अगर कोई कंफ्यूजन है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ओके, सो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और लाइक शेयर ज़रूर करिएगा अगर वीडियो अच्छी लगे। Okay, thank you.